कि राधे राधे फ्रेंड्स मैं बीना पाटक मुरादवाद से फ्रेंड्स आज मैं अपने कोलियस प्लांट का कलेक्शन दिखा रही हूं कि समर में हमें इनकी कैसे केयर करनी चाहिए कैसे ने बुशी और अच्छा सुंदर बनाना चाहिए वो मैं दिखा रही हूं आप लोगों को देखिए किपने सारे हैं मेरे कोलियस प्लांट बहुत ही सुन्दर लगते हैं फ्रेंड सी यह आपके गार्डन को बहुत अच्छा लुग देते हैं कि बहुत सारे हैं मैंने बहुत सारे बना लिए कटिंग लगा लगा के इनकी कि इनकी कटिंग लगाना बहुत आसान है फ्रेंड्स बहुत तेजी से यह बढ़ते हैं कटिंग आप लगा लो तो जैसे यह आपको लगे कि प्लांट थोड़ा पुराना हो रहा है उसकी आप कटिंग तुरंट लगा दें तो यह आप क्या सालों साल ऐसे ही चलते रहेंगे देखिए इसका कितना अच्छा है कलर वैरियेशन यह देखिए फ्रैक्स यह मैंने कटिंग लगाई है और भी दिखाती है बहुत सारी सब कटिंग से ही मैंने तैयार किये यह देखिए रैड बहुत ज्यादा खाद वाली मिट्टी नहीं चाहिए हुआं देखिए बुरबुरी मिट्टी में लगाए हलकी सी गुबर कीहाट डाल कर छोटी कटिंग भी आरों से लग जाती है चार-पास दिन में कटिंग तैयार ह जाती है को मिट्टी इनकी हमेसा मॉ erst रहनी चाहिए न autocon favourite cha jama sauce इस यह बहुत आराम से चलते हैं मिठी में हमेशा इनकी नमी रहनी चाहिए बिलकुल सूख जाती है अगर आप की Pronτ की मिठी रोज रोज सूख जाएगी शूख पत्ते मुरज जाएंगे तो वह फिर जल्दी से जहड़ने लगते हैं तो इनके गंबले की मिट्टी हमेशा मिट्टी में नमी रहनी चाहिए कि पंद्रह दिन में एक बार इन इसमें लिक्ट फ़र्टिलाइजर डालो कि सर्सों की खली का तो इससे इनके कलर और भी ज्यादा बहुत सुन्दर आते हैं यह देखिए कितना सुन्दर है Hinुर्ट अच्छे कलर आते इसमें और उपर से इनके पिंच करते रहें देखी ए मेरे किसी में भी छोटे लिप्स नहीं है कि अधिन में इनके पट्थे पिंच करते रहेए तो यह बहुत सुन्दर लगते हैं इस सब गर्मियों में एक साथ रखे वह बहुत प्यारे लगते हैं गार्डन की शोवा बढ़ाते हैं और लो मैंटिनेंस प्लांट है और बहुत जल्दी इनकी कटिंग लग जाती है तो आप कटिंग से इने बढ़ाते रहिए देखिए और भी दिखाती हूँ जो मैंने कटिंग से लगा रखें यह देखिए फ्रेंट्स यह भी कटिंग मैंने लगा रखें सब अच्छे से चल पड़ी है चाड़ तरें की कटिंग लगी है यह बहुत ही सुन्दर लगते है को के फ्रेंट्स रादे रादे